अमेरिका की राजधानी वॉशिंगटन में अमेरिका के निवर्तमान राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के समर्थकों द्वारा कैपिटल बिल्डिंग में जमकर हंगामा व तोड़फोड़ करने का मामला प्रकाश में आया है। बता दें कि इस दौरान उनकी पुलिस से झड़प भी हुई। बताया जा रहा है कि हंगामे के दौरान हुई हिंसा में गोली लगने से एक महिला की मौत भी हो गई है। जानकारी अनुसार यह हंगामा उस समय हुआ जब नवनिर्वाचित राष्ट्रपति जो बाइडेन को चुनाव जीतने का सर्टिफिकेट दिया जाना था। मामले की गंभीरता को देखते हुए वॉशिंगटन के मेयर ने कर्फ्यू लगाने के आदेश दे दिए हैं। वहीं इस हंगामे के बाद ट्विटर ने ट्रंप के अकाउंट को 12 और इंस्टाग्राम ने 24 घंटों के लिए सस्पेंड कर दिया है, जिसका मतलब है कि ट्रंप फ़िलहाल कोई नया पोस्ट नहीं डाल पाएँगे। बता दें कि निर्वाचन नतीजों पर अमेरिकी संसद की बुलाई गई बैठक से पहले डोनाल्ड ट्रंप के समर्थकों की भीड़ ने व्हाइट हाउस और अमेरिकी कैपिटल भवन के बाहर इकट्ठा होना शुरू कर दिया था, जिसके बाद अचानक से भीड़ ने कैपिटल बिल्डिंग पर हमला बोल दिया। समर्थक इतनी ज़्यादा तादाद में थे कि पुलिसकर्मियों के लिए उन्हें रोक पाना संभव नहीं था। इस दौरान समर्थक डोनाल्ड ट्रंप की जीत के नारे लगा रहे थे। हंगामे के चलते दोनों सदनों की कार्रवाई रोक दी गई और सदस्यों को वहाँ से सुरक्षित बाहर निकाला गया। वहीं नवनिर्वाचित राष्ट्रपति जो बाइडेन ने इस हिंसा को राजद्रोह बताया है। उन्होंने कहा कि भीड़ वापस लौटे और लोकतंत्र को काम करने दे। बाइडेन ने कहा कि इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मैं राष्ट्रपति ट्रंप से कह रहा हूँ कि अभी नेशनल टेलीविज़न पर आकर अपनी शपथ पूरी करें, संविधान की रक्षा करें और इस हंगामे को समाप्त करने की मांग करें। हम आपको बता दें कि इस दौरान ट्रंप समर्थकों और पुलिस के बीच हिंसक झड़प भी हुई, जिसमें कई लोगों के घायल होने की भी सूचना मिली है। स्थानीय मीडिया के मुताबिक भीड़ को तितर बितर करने के लिए पुलिस को आँसू गैस के गोले दागने पड़े हैं। वॉशिंगटन डीसी के पुलिस प्रमुख ने कहा कि ट्रंप समर्थकों ने कैपिटल बिल्डिंग में घुसने के लिए पुलिस बल पर रासायनिक पदार्थ फेंके, जिसके बाद स्थिति को नियंत्रित करने के लिए मौके पर मौजूद पुलिसकर्मियों को आँसू गैस के गोले दागने पड़े। डोनाल्ड ट्रंप ने अपने समर्थकों से शांति की अपील की है। व्हाइट हाउस की प्रेस सेक्रेटरी ने कहा कि राष्ट्रपति ट्रंप के निर्देश पर नेशनल गार्ड और दूसरी केंद्रीय सुरक्षा बल के जवान रवाना कर दिए गए हैं। हम हिंसा के खिलाफ हैं और शांति बनाए रखने के लिए राष्ट्रपति की अपील को दोहरा रहे हैं। वहीं सुरक्षा के मद्देनजर कैपिटल बिल्डिंग को बंद कर दिया गया है। इस हिंसक घटना को लेकर अमेरिका की चारों तरफ़ निंदा हो रही है। ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन ने ट्वीट करके कहा कि अमेरिका दुनिया भर में लोकतंत्र का समर्थन करता है, इसलिए यह ज़रूरी है कि शांतिपूर्ण तरीके से समस्या का हस्तांतरण किया जाए। वहीं फ्रेंच मिनिस्टर ने भी हिंसा को लोकतंत्र पर हमला बताया है। नाटो प्रमुख जेंस स्टोल्टेनबर्ग ने भी ट्वीट करके चिंता जताते हुए कहा है कि अमेरिका में स्थिति चौंकाने वाली है।
लोकतंत्र में चुनावी परिणामों का सम्मान किया जाना चाहिए। वहीं इस हंगामे के बीच ट्विटर के बाद फेसबुक और इंस्टाग्राम ने अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के एक वीडियो को हटा दिया है। बता दें कि इन सोशल साइट्स ने उस वीडियो को हटाया गया है जिसमें यूएस कैपिटल में हिंसा के दौरान ट्रंप द्वारा अपने समर्थकों को संबोधित किया गया था। इससे पहले ट्विटर सेफ्टी टीम की ओर से कहा गया कि 12 घंटे के लिए ट्रंप के अकाउंट को लॉक किया गया है और अगर आपत्तिजनक ट्वीट नहीं हटाए गए तो ये हमेशा के लिए बंद रहेगा। इंस्टाग्राम ने भी डोनाल्ड ट्रंप के अकाउंट को बंद कर दिया है। इंस्टाग्राम के प्रमुख एडम मोसेरी ने कहा कि हम राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के अकाउंट को 24 घंटे के लिए बंद कर रहे हैं। अमेरिकी संसद के अंदर और बाहर राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के समर्थकों की हिंसा में एक महिला की गोली लगने से मौत हो गई। ये साफ नहीं है कि गोली पुलिस ने चलाई या किसी और ने। इस बीच ट्विटर, फेसबुक ने ट्रंप के अकाउंट लॉक कर दिए हैं। सोशल मीडिया साइट्स ने ट्रंप के एक वीडियो को विवादित बताया। ट्विटर ने चेतावनी दी कि ट्रंप ने भविष्य में नियम तोड़े तो उनका अकाउंट हमेशा के लिए बंद किया जा सकता है। फेसबुक के vice president integrity Guy Rosen ने कहा कि यह इमरजेंसी है, ट्रंप के वीडियो से हिंसा और भड़क सकती है। कैपिटल हिल में हिंसा के बाद ट्रंप ने ट्विटर पर एक मिनट का वीडियो पोस्ट किया था, जिसमें वे अपने समर्थकों से कह रहे थे, मैं जानता हूं आप दुखी हैं, हमसे चुनाव छीन लिया गया, इस बार चुनाव में धोखा हुआ, लेकिन हम उन लोगों के हाथों में नहीं खेल सकते, हमें शांति रखनी है। अमेरिका में राष्ट्रपति चुनाव के नतीजों का बुधवार को ऐलान होना था। इससे पहले ही अमेरिकी संसद भवन के सामने ट्रंप के हजारों समर्थक जुट गए। वे चुनाव नतीजों को रद्द करने की मांग कर रहे थे। उनका आरोप है कि इन चुनावों में धांधली हुई है। ट्रंप के ज्यादातर समर्थक लाल टोपी और नीले कपड़ों में पहुंचे थे। इस घटनाक्रम पर भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी ट्वीट कर अपनी प्रतिक्रिया जाहिर की है। उन्होंने लिखा है कि वॉशिंगटन डीसी में दंगों और हिंसा की खबरें देखकर काफी व्यथित हूं। शक्ति का क्रमिक और शांतिपूर्ण हस्तांतरण जारी रहना चाहिए। लोकतांत्रिक प्रक्रिया को गैर कानूनी विरोध प्रदर्शनों के माध्यम से विकृत नहीं होने दिया जा सकता है। बता दें कि अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप अपनी हार स्वीकार करने को कतई तैयार नहीं है, जिस वजह से अमेरिकी संसद में देर रात को ट्रंप समर्थक कैपिटल बिल्डिंग में घुस गए और हंगामा करने लगे। कैपिटल परिसर के बाहर निवर्तमान राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप और पुलिस के बीच हिंसक झड़प भी हुई, जिसके बाद परिसर को लॉक कर दिया गया। समर्थकों को रोकने और सांसदों को बचाने के लिए सुरक्षा कर्मियों को बंदूक भी निकालनी पड़ी।
पूरी घटना में एक प्रदर्शनकारी की गोली लगने से मौत हो गई है। वहीं भीड़ पर काबू पाने के लिए मजबूरन पुलिस को आँसू गैस के गोले भी दागने पड़े। इस बीच ये भी खबर आ रही है कि अमेरिका के राष्ट्रपति ट्रंप को पाँचवें संविधान संशोधन के ज़रिए आज ही हटाया जा सकता है। अमेरिका के अटॉर्नी जनरल ने उपराष्ट्रपति माइक पेंस से कहा है कि 25वें संविधान संशोधन के ज़रिए ट्रंप को हटाने की प्रक्रिया आज ही शुरू की जाए।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.